Hello students, you are most welcome in RCI education hub Bansur. तो डियर स्टूडेंट्स, हमारा टेंथ क्लास में एक टॉपिक चलता है, Grammar के कुछ टॉपिक चलते हैं, जैसा कि correct form of the verb हो गया, दूसरा टॉपिक होता है पैसिव वॉइस का हो गया, तीसरा टॉपिक अपना हो गया नरेशन, चौथा टॉपिक अपना हो गया मॉडल का, और पांचवा टॉपिक अपना हो गया क्लॉज। अब ये जितने भी टॉपिक हमारे इंग्लिश Grammar में चलते हैं, ये सभी टॉपिक टेंस के ऊपर निर्भर करते हैं। जो टेंस होता है सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, चाहे वो टेंथ क्लास के लिए हो, चाहे इलेवेंथ क्लास या ट्वेल्थ क्लास, किसी भी क्लास के लिए हो, जो टेंस होता है ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है Grammar की दृष्टि से, इंग्लिश को पढ़ने की दृष्टि से। तो ये सीखना बहुत ज़रूरी होता है। तो dear students, RCI education hub की ऑनलाइन क्लासेज में हम सबसे पहला टॉपिक हम पढ़ेंगे टेंस। टेंस आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि टेंस के माध्यम से हम correct form of the verb वाले टॉपिक को सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। विदाउट टेंस इस टॉपिक को हम नहीं सीख सकते। यदि टेंस हमारे को आते हैं तो पैसिव वॉइस वाला जो टॉपिक है, इस टॉपिक को हम आसानी से समझ सकते हैं। टेंस यदि हमारे को आते हैं तो हम नरेशन वाले टॉपिक को आसानी से समझ सकते हैं। टेंस यदि हमारे को आते हैं तो हम मॉडल वाले टॉपिक को आसानी से समझ सकते हैं। टेंस हमारे को आते हैं तो क्लॉज वाले टॉपिक को भी हम आसानी से समझ सकते हैं। तो जो चीज़ आई वो टेंस के ऊपर, यदि हम क्वेश्चन आंसर लिखेंगे तो वो भी टेंस के अकॉर्डिंग लिखे जाएंगे। यदि हम पैराग्राफ तैयार करेंगे, लेटर तैयार करेंगे, रटने के बजाय यदि हम समझ कर लिखने की कोशिश करेंगे तो उसमें भी टेंस की आवश्यकता होती है। तो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले अपने को टेंस पढ़ना होगा, ठीक है। अब टेंस पढ़ने के लिए हमारे को किस तरीके से टेंस को पढ़ना होगा, अब मैं आपको जो टेंस है वो विस्तृत तरीके से समझाता हूँ, ठीक है। हर पार्ट को अलग-अलग स्पष्ट करके आपको टेंस को मैं समझाता हूँ। बड़े ध्यान से आपको टेंस वाले टॉपिक को देखना है। तो सबसे पहले हम टॉपिक डालते हैं टेंस।
ये हमारा टॉपिक है टेंस वाला, ठीक है। टेंस को हिंदी में कहते हैं काल। टेंस को हिंदी में क्या कहते हैं? काल। अब जो टेंस होता है ये इंग्लिश में तीन टाइप के होते हैं। पहला होता है प्रेजेंट टेंस, जिसको हिंदी में कहते हैं वर्तमान काल। हिंदी में क्या कहेंगे प्रेजेंट टेंस को? वर्तमान काल कहते हैं। दूसरा टेंस होता है पास्ट टेंस, इसको हिंदी में कहते हैं भूतकाल। दूसरा अपना टॉप टेंस होता है पास्ट टेंस, जिसको हिंदी में भूतकाल कहते हैं। तीसरा टेंस होता है फ्यूचर टेंस, इसको हिंदी में कहते हैं भविष्य काल। ये तीन टेंस चलते हैं, प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस। तीनों टेंसों की हमारे को विस्तृत जानकारी होना बहुत जरूरी है, ठीक है। अब ये टोटल टेंस तो बहुत ज़्यादा चलते हैं, क्योंकि प्रत्येक टेंस के चार भाग होते हैं, चार उपभाग होते हैं। कौन कौन से होते हैं? नंबर एक पर इंडेफिनेट, जिसको हम सिंपल भी बोल सकते हैं। नंबर दो पर है कंटिन्यूअस। नंबर तीन पर है परफेक्ट, और नंबर चार पर टेंस होता है परफेक्ट कंटिन्यूअस। ये चार टेंस होते हैं हमारे, जो प्रत्येक टेंस के चार उपभागों में आते हैं। सिंपल हो गया, कंटिन्यूअस हो गया, परफेक्ट हो गया, परफेक्ट कंटिन्यूअस। अब ये प्रेजेंट के साथ भी चारों भाग काम करेंगे, जैसा कि present simple, present continuous, present perfect और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। ये चारों भाग पास्ट के साथ काम करेंगे, past simple, past continuous, past perfect और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस। यही चारों भाग होंगे फ्यूचर टेंस के साथ, जैसा कि फ्यूचर सिंपल या future indefinite tense, future continuous tense, future perfect tense और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। कुल मिलाकर एक टेंस के जब चार भाग होते हैं, प्रेजेंट के चार हैं, पास्ट के चार हैं और फ्यूचर के भी कितने हैं, चार पार्ट हैं। कुल मिलाकर कितने टेंस हो गए? बारह टेंस हमारे को पढ़ने होंगे, ठीक है। टोटल हम कितने टेंस पढ़ रहे हैं? बारह टेंस। दोबारा से बता देता हूं, टेंस जो समय की स्थिति बताता है वही टेंस, अर्थात हिंदी में इसको काल कहते हैं। तीन प्रकार के टेंस होते हैं, प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस। प्रत्येक टेंस के चार भाग होते हैं, इंडेफिनेट जिसको हम सिंपल भी बोल सकते हैं, दूसरा कंटिन्यूअस, तीसरा परफेक्ट और चौथा परफेक्ट कंटिन्यूअस। अब हम सबसे पहले पढ़ते हैं कौन सा टेंस है, प्रेजेंट टेंस। कौन सा टेंस पढ़ेंगे? Present tense. अब प्रेजेंट का भी कौन सा भाग पढ़ेंगे? सिंपल या इंडेफिनेट। इसको हम बोलेंगे प्रेजेंट सिंपल या प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस। तो सर्वप्रथम शुरू करते हैं प्रेजेंट टेंस से।
प्रेजेंट का हम पहला पार्ट पढ़ेंगे सिंपल टेंस, प्रेजेंट सिंपल जिसको हम कहते हैं, वो टेंस हम सर्वप्रथम पढ़ेंगे। तो नंबर एक पर मैं देख रहा हूं present simple tense. Dear students ध्यान रखना, कोई भी टेंस यदि हम पढ़ते हैं तो सर्वप्रथम उस टेंस की हिंदी में हमारे को पहचान याद होनी चाहिए। इंग्लिश की पहचान तो बाद में याद करेंगे जब हम correct form of the verb का टॉपिक पढ़ेंगे। सर्वप्रथम तो हमारे को हिंदी में पहचान टेंस की होनी चाहिए कि हिंदी वाक्य को कैसे पहचाने कि ये वाक्य इस टेंस का है और इसकी अंग्रेजी हम आसानी से बना लेंगे। ठीक है, तो सर्वप्रथम हम पढ़ेंगे प्रेजेंट सिंपल टेंस। कोई भी टेंस होता है सबसे पहले उसकी पहचान, उसके बाद उसके हेल्पिंग वर्ब, मेन वर्ब, ये चीज़ें याद की जाती हैं। तो सबसे पहले प्रेजेंट सिंपल टेंस की पहचान होती क्या है हिंदी में? पहचान क्या होती है हिंदी वाक्यों के अंत में, हिंदी वाक्यों के अंत में ता है, ती है, ते हैं, ता हूं आदि शब्दों में से, हिंदी वाक्यों के अंत में ता है, ती है, ते है, ता हूं आदि शब्दों में से कोई भी शब्द आता हो तो वह वाक्य प्रेजेंट सिंपल टेंस का होता है। जैसे वह आम खाता है, यह वाक्य लिखा हुआ है। अब इस वाक्य के अंत में क्या आ रहा है? ता है। ता है आ रहा है तो ये वाक्य कौन से टेंस का वाक्य हो गया? प्रेजेंट सिंपल टेंस का ये वाक्य हो गया। अब ये प्रेजेंट सिंपल टेंस का वाक्य है, इसकी अंग्रेजी कैसे बनाई जाएगी? डियर स्टूडेंट्स एक चीज का और ध्यान रखना आप, प्रत्येक टेंस में सेंटेंस चलते हैं। जो टेंस वाला टॉपिक होता है इसके अंदर प्रत्येक टेंस में चार सेंटेंस होते हैं। पहला होता है पॉजिटिव सेंटेंस, जिसको हम क्या बोल सकते हैं? अफर्मेटिव सेंटेंस भी बोल सकते हैं। दूसरा होता है नेगेटिव सेंटेंस, कौन सा होता है? नेगेटिव सेंटेंस। और तीसरा होता है इंटेरोगेटिव सेंटेंस, और चौथा होता है इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव सेंटेंस। ये चार सेंटेंस चलते हैं प्रत्येक टेंस में। अब ये सेंटेंस जो हिंदी वाक्य में लिखा रहेगा उस सेंटेंस की हमारे को पहचान करनी होगी कि ये पॉजिटिव है, नेगेटिव है, इंटरगेटिव है या फिर इंटरगेटिव प्लस नेगेटिव है। इसकी पहचान का आपको मैं एक तरीका बता देता हूं। यदि हिंदी वाक्य में नहीं शब्द लिखा हो तब तो वो होता है कौन सा? नेगेटिव, और अंत में पूर्ण विराम हो, वाक्य में कर्ता हो, सब्जेक्ट हो, काम को करने वाला हो, तब तो वो होता है नेगेटिव सेंटेंस होगा। नहीं शब्द हो, जैसे वह आम नहीं खाता है, ये नेगेटिव सेंटेंस है।
इंटरगेटिव सेंटेंस की पहचान अंत में पूर्ण विराम नहीं, क्वेश्चन मार्क होगा। क्या होगा? Question mark. दूसरा, हिंदी वाक्य या तो क्या से शुरू होगा या फिर हिंदी वाक्य के बीच में कोई भी प्रश्न सूचक शब्द होगा और क्वेश्चन मार्क अंत में हो तो समझ जाना वो कौन सा सेंटेंस होता है, इंटरोगेटिव सेंटेंस। अब चलते हैं इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव सेंटेंस को कैसे पहचानेंगे। सेम यही इंटरोगेटिव वाली प्रक्रिया होगी, वही क्या से शुरू होगा या कोई प्रश्न सूचक शब्द वाक्य के बीच में होगा और अंत में क्वेश्चन मार्क होगा, प्लस में एक शब्द और जुड़ जाएगा, नेगेटिव है इसलिए नहीं शब्द, क्या वह आम नहीं खाता है, और अंत में क्वेश्चन मार्क, तब ये होता है इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव सेंटेंस। यदि ये तीनों ही नहीं है, अंत में पूर्ण विराम है और वाक्य में कर्ता भी है, काम को करने वाला है, तब वह वाक्य होता है पॉजिटिव सेंटेंस, अफर्मेटिव सेंटेंस। वह आम खाता है, ये वाक्य यहां पर लिखा हुआ है, ये एक पॉजिटिव सेंटेंस का वाक्य है। अब इसके अंग्रेजी, कोई भी सेंटेंस की हिंदी वाक्य की जब अंग्रेजी बनाते हैं तो जब उसकी अंग्रेजी बनाएंगे तो उस समय पर डियर स्टूडेंट्स हमारे को पहचान के बाद उस वाक्य में कौन सी हेल्पिंग वर्ब लगेगी, कौन सी मेन वर्ब लगेगी, किस प्रकार का सेंटेंस है, हेल्पिंग वर्ब कहाँ लिखी जाएगी, मेन वर्ब कहाँ लिखी जाएगी, सेंटेंस के अकॉर्डिंग नोट लग रहा है नहीं लग रहा है, तो वो कहाँ पर यूज किए जाएंगे, कहाँ पर रखे जाएंगे, तो उन सभी को ध्यान में रखने के लिए हम इनके अलग-अलग स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, इनके रूल पढ़ेंगे, कौन सी हेल्पिंग वर्ब चलती है, कौन सी मेन वर्ब चलती है, तो ये सभी चीज़ें हम उसमें पढ़ते हुए चलेंगे। अब इसके रूल में हम पढ़ेंगे, जो कि आपका अगले टॉपिक होगा, सॉरी अगले दिन के लिए होगा, जो हम इसमें पढ़ेंगे रूल के अंदर किसमें कौन सी हेल्पिंग वर्ब चलती है, कौन सी मेन वर्ब चलती है, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब का कहाँ यूज होता है, मेन वर्ब का कहाँ यूज होता है, सब्जेक्ट कहाँ लगता है, ऑब्जेक्ट कहाँ लगता है, ये सभी चीज़ें पढ़ेंगे हम अगले क्लास में, अगले दिन वाले पीरियड में। ओके।